अस्सलाम वालेकुम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ क्रिस्पी फ्राई प्रॉन की रेसिपी। तो आइए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। सबसे पहले यहाँ पे मैंने फ्राई प्रॉन लिए थे, ये मेरे पास मैंने टाइगर प्रॉन लिए थे और ये बाज़ार से ये आपको शेल्फ़ तो रिमूव करके दे देते हैं, लेकिन इसको हमने साफ़ करना होता है। देखिए ये इसके बैक साइड पे एक वेन होती है, इसको छुरी से कट लगा के हमने इसकी वेन को रिमूव करना है। ये मैंने कर लिए थे और ये मैंने पानी में इन्हें 20 मिनट तक के लिए डिप करके रखा था। पानी में एक चम्मच लाल मिर्च है, लहसुन अदरक और आ, ये सारी चीज़ें मैंने डाल के पानी में डिप करके रख दिया था ताकि इसकी स्मेल निकल जाए। उसके बाद मैंने लहसुन अदरक का एक चम्मच पेस्ट लिया था। यहाँ पे ज़ीरा है, लाल मिर्चें हैं, एक अंडा लिया था मैंने, उसकी जर्दी और वाइट पार्ट को अलग करके रख लिया था। ये सारी चीज़ें मैंने यूज़ की हैं इसके लिए। अब आगे मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए पानी मैंने रिमूव कर दिया था। अब क्या करना है, हमने यहाँ पे एक चम्मच इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करना है, एक चम्मच हमने यहाँ पे लाल मिर्चों का पाउडर ऐड करना है और इसको हमने मैरिनेट करने के लिए रख देना है। आधा यहाँ पे मैंने इसमें लेमन ऐड किया है और इसको बस मैं मिक्स करूँगी और मैं इसको मैरिनेशन के लिए रख दूँगी तकरीबन आधे घंटे तक, ताकि प्रॉन पे हमारे अच्छा सा टेस्ट आ जाए। बस इसको साइड पे करेंगे और हम हम चलेंगे अपने कोडिंग की तरफ, जिसमें मैंने इसे कोट करके तलना है। तो उसके लिए यहाँ पे मैंने मैदा लिया है। ये यहाँ मैंने एक कप मैदा लिया था। मैदे में यहाँ पे मैं एक चम्मच लाल मिर्चें ऐड करूँगी पिसी हुई, और जो मैंने सफ़ेदी ली थी अंडे की वो मैं इसमें ऐड करूँगी, और एक चम्मच मैं इसमें चिकन पाउडर ऐड करूँगी। अगर तो आप चाहें आप ऐड कर सकते हैं, नहीं तो आप स्किप कर दें, कोई ऐसा मसला नहीं है। देखिए चिकन पाउडर के बाद यहाँ पे मैंने जो जर्दी सफ़ेदी ली थी वो मैंने इसमें ऐड की है। और अब मैं इसमें यहाँ पे आ, मैं इसे मिक्स कर रही हूँ सोडे के साथ। कोई भी सोडा आप ले सकते हैं, बाज़ार से जो मिलता है आ, वो ले लें आप, या अगर नहीं सोडा लेना चाहें तो आप इसे पानी से भी या दूध से भी आप इसे बैटर बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसे मैं बैटर बना रही हूँ, थोड़ा थोड़ा हमने लेके बैटर बनाना है। देखिए बैटर मेरा डन हो गया था। अब इसमें मैं एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करूँगी और पेस्ट ऐड करने के बाद बस मैंने इसे मिक्स करना है। और देखिए हमें इसे ज़्यादा लिक्विड नहीं करना, हमें इतना ही गाढ़ा बैटर चाहिए ताकि वो हमारे जो प्रॉन है उस पर कोट हो जाए। देखिए यहाँ पे मैंने बिल्कुल थोड़ा सा नमक ऐड किया है क्योंकि जो हमारे प्रॉन होते हैं वो ऑलरेडी उनका टेस्ट जो होता है वो सॉल्टी होता है, तो हमने बिल्कुल एहतियात से इसमें नमक डालना है। देखिए बस यहाँ पे मेरे प्रॉन जो थे वो मैरिनेट हो गए थे आधे घंटे के लिए। अब बस सिंपल सा हमने इसको कोट करना है इस बैटर में, और ऑयल मैंने गर्म करने के लिए रख दिया था और बस हमने इसको फ्राई करते जाना है। ये तकरीबन पंद्रह मिनट में पक जाएंगे क्योंकि प्रॉन बहुत जल्दी कुकड हो जाते हैं। तो देखिए ये बस मैं एक एक करके सारे डाल दूँगी और पंद्रह मिनट बाद मीडियम टू लो फ्लेम पे मैंने इसे कुक किया था और ये इतने क्रिस्पी और फ्राई बने थे, बहुत ही मज़े के ये बने थे। तो देखिए मैं दिखाती हूँ, ये मेरे अल्हम्दुलिल्लाह डन हो गए थे। अब मैं आपको इन्हें सर्व करके दिखाती हूँ। अच्छा, सर्व मैंने यहाँ पे आ, जो हमारी मलाई होती है बाज़ार की, टेट्रा पैक जो क्रीम होती है, उससे और केचप के साथ किया था। तो ये थी मेरी आज की छोटी सी रेसिपी। उम्मीद करती हूँ आपको रेसिपी मेरी पसंद आई होगी। तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर मेरे चैनल पे न्यू हैं तो काइंडली सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरे चैनल को। मैं मिलूँगी आपसे फिर एक नेक्स्ट वीडियो में। जब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।